चालू वित्त वर्ष के शुरुआती 10 महीनों में यानी अप्रैल 2023 से जनवरी 2024 के दौरान देश में लगभग छह लाख छिहत्तर हजार टन अरहर का आयात होने का अनुमान है, जो कि पिछले साल 2022-23 की समान अवधि के आयात सात लाख इकतीस हजार टन और 2021-22 के इन्हीं महीनों के आयात छह लाख बानवे हजार टन से कम है। दरअसल इस बार शुरुआती चरण में तुअर का आयात पिछले साल से अधिक होने का अनुमान लगाया जा रहा था। दो कंपनियों के आपसी विवाद के कारण फिलहाल तुअर का निर्यात शिपमेंट अटक गया है। वहीं भारत में वित्त वर्ष 2019-20 के दौरान करीब साढ़े चार लाख टन और 2020-21 की पूरी अवधि के दौरान चार लाख तिरतालीस हजार टन तुअर का आयात हुआ था, जो कि पिछले वर्ष 2021-22 में उछलकर आठ लाख चालीस हजार टन और 2022-23 में बढ़कर आठ लाख पिचानवे हजार टन पर पहुँच गया था। अब मिले आंकड़ों के अनुसार चालू वित्त वर्ष के दौरान देश के अंदर अप्रैल 2023 में तिरासी हजार टन और मई में अठतीस हजार टन, जबकि जून में तीस हजार टन और नवंबर में एक लाख छः हजार टन तथा दिसंबर में बयासी हजार टन तुअर का आयात किया गया है, जबकि जनवरी 2024 में इसकी मात्रा अड़तालीस हजार टन रहने का अनुमान है। दरअसल भारत में तुअर का आयात मुख्यतः म्यांमार और अफ्रीकी देशों से होता है। अफ्रीका में नई फसल अगस्त सितंबर में आती है और तब तक म्यांमार से आयात पर निर्भर रहना पड़ता है। म्यांमार में इसकी नई फसल अभी फिलहाल आ रही है। आमतौर पर जनवरी से अप्रैल तक म्यांमार से तथा सितंबर से जनवरी तक अफ्रीका से भारत में तुअर का अधिक आयात होता है, जबकि मई से अगस्त के चार महीनों में निर्यातक देशों में सप्लाई का लीन या ऑफ सीजन होने से भारत में आयात कमजोर पड़ जाता है। हालाँकि फरवरी और मार्च 2024 का आंकड़ा सामने आना भी बाकी है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि चालू वित्त वर्ष में तुअर का कुल आयात पिछले दो सालों की तुलना में कम हो सकता है। इस बीच अरहर की नई घरेलू फसल की आवक पहले ही शुरू हो चुकी है, लेकिन फिलहाल बाजार भाव ऊँचा चल रहा है। Bureau report, market times TV.